ओके, तो मैं बता रहा था कि अब डॉलर के मामले में जब हम लोग डॉलर लेते हैं किसी चीज़ को उधर शॉपिंग करेंगे ये सोच करके, तो, तो सबसे पहले तो ये जान लीजिए आपकी आवश्यकता कितनी है। एक नॉर्मल अगर आप लेना चाह रहे हैं तो 300 डॉलर में काम हो जाया करता है। और जितनी भी दान पेटियां हैं जहाँ जहाँ चर्च में हम लोग विजिट करते हैं तो उसके अकॉर्डिंगली दान दक्षिणा देना भी चाहिए। तो मान लीजिए 40-50 डॉलर आपका तो उसमें लग गया। और रहा सवाल कुछ खरीद के लाने का, तो आपका काना नगर से दाखरस है, फिर जैतून का तेल है, और अलग अलग तरह के आइटम्स बहुत रहते हैं, खजूर है जेरूको से, और चंदवा और ये सब लेके आएंगे। इजिप्ट से भी आपको कुछ कुछ खरीदने का, परफ्यूम सब खरीदने का मन करेगा, तो वो चीज़ें हैं। तो यदि आप बहुत शौकीन हैं तो 400-500 डॉलर पकड़ लीजिए। और अगर यदि आपके पास ज़्यादा बच जाएगा वापस आने के समय में तो उसको आप दिल्ली एयरपोर्ट में भी उसको कन्वर्ट करा सकते हैं। लेकिन अगर उधर घट गया, उधर ही कम हो गया, तो आपको हम में से कोई अपने डॉलर्स को शायद नहीं देंगे, क्योंकि हर किसी को अपने लिए कुछ ना कुछ खरीदना है ये सोच करके लेके जाते हैं। हो सकता है उनका भी बच जाए, लेकिन उस वक्त आपको शायद देना मुनासिब नहीं समझेगा। इसलिए तो आप अपने लिए अपना माने जितना पकड़ने का इच्छा करें, एक आध सौ डॉलर ज़्यादा पकड़ लीजिए, कोई बात नहीं है, वापस आएगा तो भी चलेगा। डॉलर के लिए 3 डॉक्यूमेंट्स चाहिए। एक तो आपके हाथ में आपका पासपोर्ट है वो, दूसरा इंटरनेशनल एयर टिकट्स चाहिए, रिटर्निंग एयर टिकट्स जो हम लोगों को दिल्ली से लेकर के बहरीन होते हुए अम्मान और वापस आते समय में कैरो से होते हुए बहरीन होते हुए आप दिल्ली आएंगे, तो वो आपका इंटरनेशनल एयर टिकट आप वो बंदा लोग मांगेगा जो लोग आपको डॉलर्स देगा। और, और दूसरा वाला, तीसरा वाला जो डॉक्यूमेंट है वो आपका वीज़ा कॉपी है। तो वीज़ा कॉपी तो पक्का आप दिखाइए ये का, विशेषकर इसराइल का। क्योंकि एक बात है कि सही एजेंसीज से आप लीजिएगा, किसी बैंक से लीजिएगा तो वो ठीक बात है। और कोई गलती से कोई डॉलर, कोई बंदा पुराना डॉलर दे देता है जो अभी चलन में नहीं है, तो फिर वो तो वो उधर वो लोग जो जानने वाले हैं वो लोग आप रिसीव नहीं करेंगे, यानी आप यानी यानी आप पेमेंट करना चाहेंगे उससे तो वो लोग उस चीज़ को नहीं लेगा, तो ध्यान रखना पड़ता है। तो इसीलिए तो आप ज़रा तो उचित एजेंसी से संपर्क कीजिएगा। और चूँकि हम लोग अभी दिल्ली <laughs> <laughs> ओके, तो चूँकि दिल्ली से हम लोग वो तो अपने डॉलर्स को बेसिकली मंगाया करते हैं, तो तो वो जो हमारा एजेंसी है उनको हम लोग क्या करते हैं, उन जो फॉरेक्स देखता है तो उनको हम लोग उनके अकाउंट में इंडिविजुअली देते हैं। जैसे हम लोग जितने भी लोग जा रहे हैं सब लोगों का अपना अपना अकाउंट है, जैसे सेविंग्स अकाउंट रहेगा तो ये सारे लोग अपने अपने अकाउंट से उस उनके अकाउंट में भेजेंगे और वो लोग वो, वो जैसे पच्चीस हज़ार का आप चाहते हैं कि डॉलर मिले तो वो हर दिन का रेट चेंज होता है, तो उसके अकॉर्डिंगली थोड़ा सा ऊपर थोड़ा सा नीचे रहेगा, कोई बात नहीं, लेकिन सर्विस चार्ज और टैक्स वो लोग मिला करके किसी भी चीज़ का रेट बढ़ सकता है। तो वो लेकिन जेन्युइन नोट करेंसी देगा वो लोग, जिससे कि आप परेशानी में ना पड़े। हाँ, ये लोग जब आपसे पैसा ले लेगा तो वो आज चूँकि आज हम लोगों को अकाउंट नंबर हम लोग दिए ही नहीं है, तो अब कल हम लोगों को अकाउंट नंबर मिलेगा तो उसको बिना देरी कल ही हम लोग भेजेंगे जितने जितने रुपीज़ का डॉलर चाहिए तो उतने के हिसाब से हम लोग दे देंगे। और इंटरनेशनल एयरपोर्ट में जब हम लोग जमा होंगे 24 तारीख का शाम को, तो वो लोग आएगा हम लोगों को बिल के साथ में जितने जितने डॉलर्स हम लोगों को मिलने हैं वो हम लोगों को मिल जाएगा और फिर हम लोग आगे जाकर के उसको खर्च करेंगे। और यदि आप में से किसी का बच जाएगा तो ज़रूर बताइए, हम लोग उसको तो उपाय भी करेंगे। बहुत ज़्यादा तो हम लोग उसको नहीं लेंगे, लेकिन बात है कि वो तो उसको हम लोग जो दिल्ली एयरपोर्ट में वापस आएंगे तो बचा हुआ को हम लोग कन्वर्ट भी करा लेंगे। लेकिन ध्यान रखिएगा कि कहीं भी कन्वर्ट कराइए तो उसका रिटर्न आपको ज़्यादा नहीं मिलता है। यानी अगर आप 82 रुपीज़ के आसपास में अगर आप ख़रीद रहे हैं डॉलर को, तो हो सकता है लौट के आइएगा, तब जब आप उसी डॉलर को बेचना चाहेंगे तो आपको रुपीज़ में हो सकता है कि सत्तर पचहत्तर रुपये कुछ देगा, क्योंकि वो लोग तो उसी से दो रुपया कमाते हैं जैसा हमको दिखाई देता है। लेकिन उधर आपके लिए घटना नहीं चाहिए, वो वो हमारा मेन उद्देश्य है। और और फिर भी अगर फिर भी आप में से किसी को लगता है कि बहुत मैंने बहुत कम लेके जाना चाहते हैं, कुछ खरीदना नहीं चाह रहे हैं, तब तो वो दूसरी बात है। फिर वहाँ जाकर के लेकिन किसी को पूछेगा तो शायद कोई देगा कि नहीं देगा, उसको देखने की बात है। इसीलिए जीवन में एक बार जाते हैं या पहली बार जाते हैं तो वैसे परिस्थिति में लगता है कि कुछ ना कुछ छोटा मोटा ही सही कुछ चीज़ें हैं जो खरीद लें, और वहाँ के लोगों को इससे बहुत बड़ा बहुत बड़ा उपकार होता है, बहुत भला होता है। बोलते हैं कि संत पापा कभी बताए थे, अभी हाल ही में एक हमारे बिशप स्वामी जो लेट हो गए, मतलब नुकसान हो गए गुमला के बिशप स्वामी, तो वो उनके साथ एक दिन मीटिंग में बात कर रहा था तो, तो वो बता रहे थे कि हमारे संत पापा से मीटिंग हुई थी, बात कर रहे थे, तो पापा बोले थे कि इजराइल में भी हमारे लोगों की जनसंख्या बहुत ज़्यादा नहीं है, इसलिए उनको अगर सहयोग देना चाहते हैं तो हमारे ही कुछ करेंसीज जो इंडिया से जाते हैं जो लोग, तो उनसे उनको मदद मिलता है। कुछ वो लोग बिजनेस करते हैं, कुछ ख़रीदारी करना चाहते हैं, तो हम लोग ख़रीदारी करेंगे तो उनको भला होगा, क्योंकि यहूदी और मुस्लिम लोग बिजनेसमैन वहाँ हैं, पर क्रिश्चियन लोग शायद संख्या में कम हैं, तो उनका भला होता है, तो उनका ग्रोथ होगा, उनका कुछ अच्छा होगा। इसलिए भी हम लोग थोड़ा बहुत ही सही कुछ ना कुछ खरीदारी करके आते हैं और इससे हम लोगों को भी अच्छा लगता है। ओके, तो ये कुछ है, इसलिए आपकी मर्जी, मिला जुला के तो आपकी मर्जी रहती है कि आप कैसे करेंगे, किसी चीज़ पर जोर दबाव नहीं रहता है। Okay, see you.